जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्व का Economics का Model Set 1 इसका कंप्लीट solution करने वाले हैं। दोस्तों, मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ दोस्तों, Jac के द्वारा जो दोस्तों आपको टोटल पाँच मॉडल सेट जारी किया जाएगा और इसमें ये जो सेट 1 है इसका कंप्लीट solution इस वीडियो में करा दिया है। दोस्तों, यदि अर्थशास्त्र की बात करें तो अर्थशास्त्र का जो आपका बोर्ड एग्जाम होगा उसमें आपका चालीस नंबर का आपका ऑब्जेक्टिव और चालीस नंबर का आपका सब्जेक्टिव होने वाला है, ठीक है। और यदि टाइम की बात करें फ्रेंड तो आपको टाइम कितना दिएगा, तो ऑब्जेक्टिव के लिए आपको चालीस नंबर का जो एग्जाम होगा उसमें आपको डेढ़ घंटा और डेढ़ घंटा जो फ्रेंड आपको सब्जेक्टिव के लिए दिया जाएगा, ठीक है। और आपका जो ऑब्जेक्टिव एग्जाम होगा फ्रेंड उसमें हर एक क्वेश्चन का मार्क्स जो है वो एक एक मार्क्स का होने वाला और टोटल चालीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज की सुपर फास्ट वीडियो को स्टार्ट करेंगे। दोस्तों, आपका जो फाइनल बोर्ड एग्जाम होगा उसमें यहाँ से बहुत सारे मॉडल क्वेश्चन पेपर से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो प्लीज़ आप इन सभी क्वेश्चन को अच्छी तरीके से याद कर लीजिए कर लीजिएगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन फ्रेंड जो कि आपके स्क्रीन पर है कि अर्थव्यवस्था की किस समस्या का संबंध उत्पादन की तकनीकी के चयन से है। यानी आपको बताना ये जो अर्थव्यवस्था है इसकी कौन सी समस्या का जो संबंध है वो उत्पादन की तकनीकी के चयन से है। तो राइट आंसर फ्रेंड हो जाएगा कैसे उत्पादन करें। जी हाँ दोस्तों, कोई भी वस्तु का उत्पादन करने से पहले हम लोग सबसे पहले सोचते हैं कि कोई भी वस्तु कैसे उत्पादन करे, तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा कैसे उत्पादन करें। दोस्तों, क्वेश्चन में आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है कि संसाधनों के वितरण की समस्या का संबंध किससे है। तो दोस्तों, संसाधनों के वितरण की समस्या का जो संबंध है वो है क्या उत्पादन किया जाए, ठीक है। और यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि आय की वितरण की समस्या का संबंध किससे है तो किसके लिए उत्पादन किया जाए। अगला क्वेश्चन टू में देखिए कि कुल उपयोगिता अधिकतम होती है जब सीमांत उपयोगिता का मान डैश होता है ना। आपको बता दीजिए जो कुल उपयोगिता जब अधिकतम होगी तो सीमांत उपयोगिता का मान क्या क्या होगा, तो दोस्तों उस समय सीमांत उपयोगिता जो मान होता है वो शून्य हो जाता है। तो ऑप्शन ये राइट आंसर होगा शून्य यानी जीरो। अगला क्वेश्चन थ्री में दिया गया कि सामान्यतः एक उदासीन वक्र होता है ना। ये उदासीन वक्र होता है वो क्या होता है, कैसा होता है। दोस्तों उदासीन वक्र जो होता है फ्रेंड वो हमेशा मूल बिंदु की ओर उत्तल होता है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा मूल बिंदु की ओर उत्तल। दोस्तों ये जो ग्राफ फ्रेंड इसका ये जो ग्राफ है यहाँ पे हमेशा इस टाइप से जो बनता है, तो ऑप्शन सी राइट आंसर मूल बिंदु की ओर जो होता है वो हमेशा उत्तल होता है, ठीक है। नेक्स्ट फोर में देखें कि सामान्यतः एक मांग वक्र की ढाल होती है ना। आपको पता है ये जो एक मांग वक्र है इसकी ढाल क्या होती है। तो दोस्तों मांग वक्र की जो ढाल होती है फ्रेंड वो हमेशा ऋणात्मक होता है, यानी ग्राफ में देखा जाए तो ये, ये हमेशा ऊपर से नीचे की ओर आता है तो ऋणात्मक होगा, यानी ऑप्शन यहाँ पे जो राइट आंसर फ्रेंड वो हो जाएगा ऑप्शन बी ऋणात्मक। फ्रेंड्स यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन क्वेश्चन बताए जा रहे हैं ये सभी क्वेश्चन आपके फाइनल बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले, तो प्लीज़ आप इन सभी क्वेश्चन को अच्छी तरीके से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। लेकिन फाइव में देखिए कि एक सरल रेखा मांग वक्र के मध्य बिंदु पर मांग की कीमत लोच डैश होती है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव का जो राइट आंसर फ्रेंड हो जाएगा एक होता है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सिक्स में देखिए कि निम्न में से किस वक्र का आकार उल्टा यू आकार का होता है, यानी अगर इनमें से किसका आकार जो फ्रेंड वो उल्टा यू के आकार का होता है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो राइट आंसर फ्रेंड वो हो जाएगा औसत उत्पाद। जी हाँ दोस्तों औसत उत्पाद का जो आकार होता है फ्रेंड वो हमेशा यू आकार का होता है, ठीक है। ये जो ग्राफ में देखा जाए तो ऐसे बनता है, तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन सेवन में देंगे कि उत्पादन फलन Q is equal to ये एल अल्फा के बीटा के बीटा में पैमाने का प्रतिफल की माप है। तो दोस्तों ट्वेल्व सेवन क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो अल्फा प्लस बीटा, यानी ऑप्शन ये राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन एट में दिया कि जब सीमांत लागत औसत लागत से कम होती है तब औसत लागत है ना। जब सीमांत लागत जो है वो औसत लागत से कम होगी तो औसत लागत क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर एट का जो राइट आंसर है वो जो है हमेशा घटता है, यानी ऑप्शन ये राइट आंसर होगा। जब सीमांत लागत जो है वो औसत लागत से कम होगा तो औसत लागत जो है हमेशा घटेगी, ठीक है। तो ऑप्शन ये राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट नाइन में देखें कि उत्पादन की मात्रा में परिवर्तन करने पर किस लागत में परिवर्तन नहीं होती है ना। तो बताना ये उत्पादन की मात्रा में जब परिवर्तन करेंगे तो कौन सा लागत में जो है वो कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। तो नाइन का जो राइट आंसर है वो होगा कुल स्थिर लागत। जी हाँ, तो कुल स्थिर लागत में जो है वो कोई भी परिवर्तन नहीं होगा, यानी टोटल फिक्स कॉस्ट, ठीक है। नेक्स्ट टेन में देखें कि निम्नलिखित में से किस बाजार में एक फर्म कीमत स्वीकार होता है ना। बताना इनमें से कौन सा बाजार में जो है वो एक फर्म कीमत स्वीकार किया जाता है। तो टेन का जो राइट आंसर है वो जाएगा पूर्ण प्रतियोगिता, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट इलेवन में दिया गया है कि एक पूर्ण प्रतियोगी फर्म के संतुलन के लिए निम्न में से कौन सा विकल्प सही है ना। बताना इनमें से कौन सा विकल्प जो है, कौन सा ऑप्शन जो है वो सही है। तो दोस्तों ऑप्शन ये में दिया गया M R is equal to M C, तो ये भी सही है। M R minus M C equal to zero, तो ये भी सही है। M R divided by M C equal to one, तो ये भी सही है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा इनमें से सभी। जी हाँ दोस्तों ये सभी जो है वो सही आंसर है, ठीक है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट ट्वेल्व में दिया गया है कि निम्नलिखित रेखा चित्र से पूर्ति की लोच किस मान की माप है। तो दोस्तों ये जो रेखा फ्रेंड, ये जो दोस्तों ग्राफ है, इसमें ये जो बी जो है वो ये पर जब काटेगा फ्रेंड तो ये जो है वो हमेशा एक से कम होगा, ठीक है। अच्छा ये अक्ष को जो जब टच करेगी तो दोस्तों एक से कम होगा, और यदि ये जो जीरो अक्ष को टच करेगी तो दोस्तों एक के बराबर होगा, और यदि वाई अक्ष को टच करेगी तो एक से अधिक होगा। तो यहाँ पे क्या कर रहा है, तो बी जो है फ्रेंड वो ये अक्ष को टच कर रहा है, तो ए से एक से कम होगा। तो राइट आंसर जो फ्रेंड हो जाएगा ऑप्शन बी एक से कम, ठीक है। नेक्स्ट थर्टीन में देखें कि एक मुफ्त कर लगाने से किसी वस्तु की पूर्ति पर क्या प्रभाव होता है ना। बताना ये जो टैक्स लगाने पर दोस्तों कोई भी वस्तु पर जो है वो क्या प्रभाव पड़ता है वो आपको बताना दोस्तों। ट्वेल्व का जो राइट आंसर है वो होगा पूर्ति कम हो जाती है ना दोस्तों। टैक्स जब लग, लगाया जाता है तो कोई भी वस्तु का पूर्ति जो है वो कम हो जाता है। नेक्स्ट फोर्टीन में देखिए कि अन्य बातें समान रहने पर किसी वस्तु की मांग में वृद्धि होने से बाजार संतुलन पर क्या प्रभाव होगा। तो दोस्तों अन्य बात जब समान रहेगा तो किसी वस्तु की मांग में जब वृद्धि होगा तो वृद्धि होने से दोस्तों बाजार संतुलन पर क्या प्रभाव होगा। तो दोस्तों फोर्टीन का जो राइट आंसर फ्रेंड वो हो जाएगा ऑप्शन बी, संतुलित संतुलन कीमत में वृद्धि एवं संतुलन मात्रा में कमी होगी। तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट फिफ्टी में दिया गया कि आधिक्य मांग की स्थिति में कीमत में प्रवृत्ति होती है। आना को ये आधिक्य मांग की स्थिति में जो फ्रेंड वो कीमत वृद्धि में, कीमत प्रवृत्ति में क्या होती है? तो फिफ्टीन का जो राइट आंसर फ्रेंड वो हो जाएगा ऑप्शन बी वृद्धि होने की, यानी ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है, वृद्धि होने लगती है, ठीक है। नेक्स्ट सिक्सटीन में देखिए कि आधे की पूर्ति की स्थिति होती है जब, आने पर जो आधे की पूर्ति की स्थिति जब होती है तो उस समय क्या होता है? तो सिक्सटीन का जो राइट आंसर फ्रेंड वो हो जाएगा जब मांग कम हो और पूर्ति अधिक हो, तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा डी लेस देन एस, यानी ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सेवेंटी में देखिए कि अन्य बातें समान रहने पर किसी वस्तु की पूर्ति में कमी होने से बाजार संतुलन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो दोस्तों अन्य बातें समान रहने पर किसी वस्तु की पूर्ति की कमी में अन्य बातें समान रहने पर जो प्रभाव पड़ेगा वो सेवेंटीन का जो राइट आंसर वो हो जाएगा ऑप्शन बी संतुलित संतुलन कीमत में वृद्धि एवं संतुलन मात्रा में कमी हो जाएगी, ठीक है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट एटीन में दिए कि एकाधिकार एकाधिकार में अधिकतम कुल आगम के उत्पादन स्तर पर वस्तु की मांग की कीमत लोच कितनी होती है? तो एटीन का राइट आंसर फ्रेंड एक होता है, यानी ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन नाइनटीन में दिया गया कि द्वियाधिकार में विक्रेताओं की कितनी संख्या होती है? तो दोस्तों द्वियाधिकार में जो विक्रेताओं विक्रेताओं की संख्या होती है वो दो होती है, तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा ऑप्शन दो, ठीक है। अगला ट्वेंटी में देखिए कि निम्न में से किस बाजार में विभेदीकृत वस्तुओं का उत्पादन होता है? बता इनमें से कौन सा बाजार में जो है वो विभेदीकृत वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है? तो ट्वेंटी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी एकाधिकृत प्रतियोगिता, यानी ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया जो कि आपके स्क्रीन पर है कि the general theory of the employment interest and money नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो आपको पता है ये जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? तो दोस्तों ये इस पुस्तक के जो लेखक है वो जे एम किन्स है, तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा जे एम किन्स यानी जॉन मेनार्ड कीन्स, ठीक है। अगला ट्वेंटी टू में देखिए कि जीडीपी और एनडीपी में क्या संबंध है? ना ये जीडीपी है वो एनडीपी के बीच क्या संबंध पाया जाता है? तो दोस्तों जीडीपी और एनडीपी के बीच जो है वो संबंध पाया जाता है। जीडीपी की is equal to NDP plus मूल्य ह्रास, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा GDP is equal to NDP plus मूल्य ह्रास का संबंध पाया जाता है। अगला ट्वेंटी थ्री में देखिए कि निम्न में से किस वस्तु के निर्माण में गेहूं एक मध्यवर्ती वस्तु है ना? इनमें से कौन सा वस्तु के निर्माण में जो है ये जो गेहूं है वो एक मध्यवर्ती वस्तु है, तो चायपत्ती में भी मध्यवर्ती वस्तु, बिस्कुट, ब्रेड, तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा इनमें सभी। जी हाँ, तो इनमें सभी जो है वो गेहूं जो है वो एक मध्यवर्ती वस्तु के अंतर्गत आता है, ठीक है। अगला ट्वेंटी फोर में देखिए कि किस वर्ष जीडीपी की गणना में निम्न में से किस मद के मूल्य को शामिल नहीं किया जाएगा? बता ये जीडीपी की गणना में दोस्तों इनमें से कौन सा मूल्य को शामिल नहीं किया जाएगा? तो ट्वेंटी फोर का राइट आंसर फ्रेंड वो जो ऑप्शन बी प्रयुक्त कार का बिक्री मूल्य, इसको जो है फ्रेंड वो शामिल नहीं किया जाएगा, क्योंकि दोस्तों इसका जो सेल है वो पहले ही हो चुका है, ठीक है। अगर ट्वेंटी फाइव में कि निम्नलिखित में से किस विधि से जीडीपी की गणना की जाती है ना, इनमें से कौन सा विधि के द्वारा जो फ्रेंड वो जीडीपी की जो काउंटिंग है वो किया जाता है। तो ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर फ्रेंड और जो मूल्य वृद्धि भी की जाती है, मूल्य में वृद्धि भी की जाती है, ठीक है। आय में विधि, आय विधि भी किया जाता है, व्यय विधि भी किया जाता है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा इनमें से सभी। नेक्स्ट ट्वेंटी सिक्स में देखें कि सन दो हज़ार सोलह में एक सन दो हज़ार सोलह में किए गए विमुद्रीकरण में किस मूल्य के नोट को बाजार प्रचलन से बाहर किया गया था? दो हज़ार सोलह में जो ये जो विमुद्रीकरण किया गया था, इनमें से कौन सा नोट को जो फ्रेंड वो बाहर कर दिया गया था? तो राइट आंसर जो फ्रेंड वो हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स का राइट आंसर जो फ्रेंड हो जाएगा ऑप्शन एक हज़ार और जो सौ पाँच सौ का जो नोट है वो बाहर कर दिया गया था। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। अगर ट्वेंटी सेवन देखें कि इनमें से कौन सा एक कार्य केंद्रीय बैंक का नहीं है, इनमें से कौन सा कार्य जो है वो केंद्रीय बैंक का नहीं है? दोस्तों मुद्रा निर्गमन करना जो है वो बैंक का कार्य है, साख नियंत्रण करना भी है, सरकार का बैंक भी है, लेकिन ये जो जनता से जमा स्वीकार करना ये बैंक का कार्य नहीं, तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगर ट्वेंटी एट में देखें कि भारत का एक केंद्रीय बैंक है ना, भारत का इनमें से कौन सा जो है केंद्रीय बैंक है? तो दोस्तों आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है वो भारत का एक केंद्रीय बैंक है। तो ट्वेंटी एट का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी हो जाएगा, रिजर्व भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई, ठीक है। अगला ट्वेंटी नाइन में दिया गया कि निम्नलिखित में से सबसे तरल मुद्रा कौन सी है ना, आपको पता है इनमें से कौन सा जो है वो सबसे तरल मुद्रा है, तो सबसे तरल मुद्रा जो है वो एम वन है, तो ऑप्शन ये राइट आंसर हो जाएगा एम वन। नेक्स्ट थर्टी में दिया गया कि उपभोग फलन C is equal to A plus B Y में प्रेरित उपभोग है, तो थर्टी का जो राइट आंसर है वो जाएगा बी वाई यानी ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट थर्टी वन में दिया गया कि M P C plus M P C is equal to क्या होगा, तो दोस्तों M P C plus M P C is equal to की बात करें तो इसका जो राइट आंसर फ्रेंड वो हो जाएगा वन के बराबर होता है, तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट थर्टी टू में देखिए कि निम्न रेखा चित्र में स्वायत्त निवेश की रेखा है ना, इनमें ये जो ग्राफ दिया गया इनमें से कौन सा जो है वो स्वायत्त निवेश की रेखा, तो दोस्तों ये जो ये जो एक्स अक्ष के समांतर है वो सी डी है, तो ऑप्शन यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हो जाएगा सी डी, ठीक है, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला वन थर्टी थ्री में देखिए कि किस किसी अर्थव्यवस्था में यदि M P S is equal to zero point four है तो गुणक का मान क्या होगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो ट्वेंटी थर्टी थ्री का जो राइट आंसर फ्रेंड वो हो जाएगा ये जो M P M P S का जो फॉर्मूला होता है फ्रेंड वो एम पी एस का जो फॉर्मूला होता है वन बटा एम पी एस, ठीक है। तो वन यहाँ पे मान अगर करेंगे तो वन बटा जीरो पॉइंट फोर हो जाएगा, और यदि इसको काटेंगे फ्रेंड तो दस बटा चार, तो चार चार से काट देंगे फ्रेंड यहाँ पे दो बार में तो two point five right answer हो जाएगा। तो टू पॉइंट फाइव कहाँ पे दिए गए तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट थर्टी फोर में दिया गया कि निम्न में से प्रत्यक्ष कर का एक उदाहरण कौन सा नहीं है ना, इनमें से कौन सा जो है वो प्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है। तो थर्टी फोर का राइट आंसर फ्रेंड होगा वस्तु एवं सेवा कर, तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा जो कि प्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि निम्न में से सार्वजनिक वस्तु का उदाहरण कौन सा है, इनमें से कौन सा जो है एक सार्वजनिक वस्तु का उदाहरण है। दोस्तों ये जो सड़क है वो सभी लोगों के लिए होता है, तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा सड़क। बाकी ये जो कपड़ा चॉकलेट कार है ये किसी एक व्यक्ति का होता है, किसी लोगों का होता है, ठीक है। अगला थर्टी सिक्स में देखिए जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपके एग्जाम के लिए कि भारत में जीएसटी कब लागू किया गया है। में भारत में जीएसटी यानी गुड सर्विस टैक्स जो है वो कब लागू किया गया था, तो दोस्तों गुड सर्विस टैक्स जो है फ्रेंड वो दो हज़ार सत्रह में लागू किया गया था, तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा दो हज़ार सत्रह, ठीक है। और दोस्तों ये जो जीएसटी बिल कब आया था, जीएसटी जो बिल है फ्रेंड वो दो हज़ार सोलह में आया था, ठीक है। नेक्स्ट दिया गया थर्टी सेवन में कि राजस्व व्यय एवं राजस्व प्राप्तियाँ के अंतर को क्या कहा जाता है, तो दोस्तों थर्टी सेवन का करेक्ट आंसर होगा राजस्व घाटा कहा जाता है, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि व्यापार संतुलन क्या है ना, बताइए ये व्यापार संतुलन है वो क्या है, तो निर्यात और आयात का अंतर जो है फ्रेंड वो व्यापार संतुलन कहलाता है, तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा निर्यात और आयात का अंतर। अगला क्वेश्चन दिया गया जो कि थर्टी नाइन में है कि यदि कोई भारतीय किसी चीनी मोबाइल कंपनी को खरीदता है तो इस पर लेन देन को भारत के भुगतान संतुलन में कहाँ दर्जा दर्ज किया जाएगा, तो थर्टी नाइन का जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन सी पूंजी खाते के डेबिट मंद डेबिट मद में जो है वो दर्ज दर्ज किया जाएगा, तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला फोर्टी में दिया गया कि निम्नलिखित में से कौन सा मद भुगतान संतुलन के चालू खाते का एक घटक है, तो फोर्टी का जो राइट आंसर है वो जो ऑप्शन डी वस्तुओं का निर्यात, यानी ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड आज की वीडियो बस इतना ही। दोस्तों जब क्लास ट्वेल्व का फाइनल बोर्ड एग्जाम में अच्छे नंबर बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा कुछ भी नहीं करना, करना क्या है फ्रेंड कि आपको क्लास ट्वेल्व का जो मॉडल पेपर है उसको कंप्लीट solution आपको एकदम अच्छी तरीके से पढ़ लेना है, और आपको चैप्टर बाय चैप्टर जितने भी इस आपको क्लास ट्वेल्व में पढ़ना है सभी चैप्टर का इंपॉर्टेंट एमसीक्यू इस चैनल के प्लेलिस्ट में करवा दिया गया है, ठीक है। तो जिन भाई मैंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया उन लोगों को तहे दिल से धन्यवाद, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि फिर मैं आप लोगों के लिए क्लास ट्वेल्व का एकदम बेहतरीन तरीके से इस चैनल में तैयारी करवाया जा रहा है, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।